तो किस प्रकार के संकेत रहे हैं, किस प्रकार का ट्रेडिंग सेशन रहा है अमेरिकी और यूरोपीय बाजार में, ऑफ कोर्स कमोडिटी बाजार के ट्रिगर्स, सब पर बात करने के लिए मेरे सहयोगी दीप इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीप, मॉर्निंग, वीकेंड आ गया, इसकी तो <laughs> रिलीफ मिल ही रहा है, लेकिन हुआ क्या है एग्जैक्टली इंटरनेशनल मार्केट में और अब किन संकेतों पर, इवेंट्स पर रखनी है नजर?
एब्सोल्युटली। बस वही रिलीफ है कि वीकेंड है, क्योंकि और कहीं से बाजार में रिलीफ के संकेत आपको आते हुए नहीं दिख रहे हैं। लगातार दूसरे दिन बाजार फिसले हैं। कल हमारे बाजार भी जब बंद हो हो रहे थे तो एक अनुमान था कि शायद अमेरिकी बाजार थोड़े वॉलेटाइल, थोड़े कमजोर रह सकते हैं, बट उसके ज़्यादा ही वीकनेस आपने देखी है। करीब डेढ़ सौ अंक नीचे थे डाउ जब हमारे बाजार बंद हुए, उसके सामने साढ़े तीन सौ अंक फिसल कर दिन के निचले स्तर पर हमने डाउ को बंद होते हुए देखा है। शुरुआत ठीक ठाक रही, बट उसके बाद गिरावट आई एंड थ्रू द डे बाजार दबाव में ही रहे और लोज ऑफ द डे में आपने बंद होते हुए देखे हैं। दस साल की बॉन्ड यील्ड थोड़ी बढ़ गई है, 3.8 परसेंट के ऊपर आपको फिर से आती हुई दिखी है, तो रिसेंट जो गिरावट थी वो लगभग लगभग कवर अप करती हुई दिख रही है। आपकी बॉन्ड यील्ड भी S and P five hundred, Nasdaq दोनों में हमने गिरावट देखी है। रसल 2000 फिसला है। इनफैक्ट 11 में से 10 सेक्टर्स कल गिरावट के साथ बंद होते हुए देखे हैं। IT shares में आपने कल गिरावट ज्यादा बनती हुई देखी है, तो अल्फाबेट, apple, microsoft जैसे शेयर्स में आपने करीब एक एक परसेंट की गिरावट देखी है। Twitter कल तीन परसेंट फिसला है। इलॉन मस्क ने कहा है कि 28 अक्टूबर तक वो डील खत्म करना चाहते हैं और उन्होंने कहा है कि जो पॉइंट ऑनगोइंग लॉसूट है उनका Twitter के साथ उसको रोका जाए, क्योंकि वो अब अपनी डील खत्म कर रहे हैं। तो काफी सारे फैक्टर्स हैं, खबरें आई हैं जिसकी वजह से ये शेयर्स आपको रिएक्ट करते हुए दिखे। सिर्फ एनर्जी इंडेक्स था जहां पर आपने खरीदारी देखी, क्योंकि कच्चे तेल के दाम ऊपर जा रहे हैं, तो एनर्जी स्टॉक्स में आपने एक्शन देखा, oil and gas in particular, but otherwise बाजार का मूड माहौल खराब ही बना हुआ था। और खराब इसलिए भी बना हुआ था क्योंकि आज एक अहम डेटा पॉइंट आने वाला है, सितंबर महीने का JobsData आने वाला है। अभी तक तो संकेत यही रहे हैं कि इकोनॉमी काफी मजबूत है। अनुमान लगाया जा रहा है कि ढाई से पौने तीन लाख नई जॉब्स जोड़ी जा सकती हैं। पिछले महीने तीन लाख से ज्यादा जॉब्स जोड़ी गई थी, तो वहां से देखेंगे तो गिरावट थोड़ी आ सकती है, बट एनीबडीज गेस कि एग्जैक्टली किस नंबर पर ये आते हुए दिखेगा। अनएम्प्लॉयमेंट 3.7 परसेंट के पास स्टेबल रहना चाहिए, जो हिस्टोरिक लोज पर यूएस में बना हुआ है। तो इस JobsData के दम पर बाजार आपको रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। अगर खराब JobsData रहा तो बाजार उसे पॉजिटिव मानेगा कि फेड की पॉलिसी टाइटनिंग फाइनली इफेक्ट दिखा रही है, बट अगर मजबूत JobsData रहा तो फिर जो डर बना हुआ है अभी बाजार में वो और बढ़ सकता है कि अभी भी आ, वैसा स्लो डाउन या वैसा रिएक्शन नहीं आ रहा है जो फेड टाइटनिंग कर रही है। कल शिकागो फेड के वाइस प्रेसिडेंट ने भी बयान दिया और उन्होंने भी कहा कि अभी तक हम न्यूट्रल रेट पर नहीं पहुंचे। न्यूट्रल रेट यानी कि जहां से फिर हमें ज्यादा बढ़ाने की जरूरत ना पड़े। वो कह रही हैं कि चार से साढ़े चार परसेंट न्यूट्रल रेट रहेगा, तो इंडिकेशन है कि अभी भी आगे फेड रेट हाइक्स प्लान ही कर रहा है। बट एनीवे ये काफी इंपॉर्टेंट डेटा रहेगा जिस पर सबकी नजर बनी हुई है। यूरोप की बात करें तो यहाँ पर आधे से एक परसेंट की आपने गिरावट देखी है। आज यूरोप के लिए भी अहम दिन है क्योंकि ईयू के लीडर्स का आज सम्मेलन होने वाला है, समिट होने वाली है, एनर्जी प्राइसेस को लेकर डिस्कशन होगा और जो प्राइस कैप की बात चल रही है उस पर भी कुछ निर्णय आ सकता है। हालांकि जर्मनी जैसे कुछ बड़े देश हैं जो प्राइस कैप के खिलाफ हैं, तो देखते हैं कि सहमति बनती है कि नहीं, बट इसका रिएक्शन आपको कमोडिटी बाजार पर भी आते हुए दिखेगा। कमोडिटीज और करेंसीज की बात करें तो डॉलर इंडेक्स वापस आपको 112 पर आते हुए दिख रहा है। रिसेंटली 110 तक गिर गया था, तो वहां से थोड़ा थोड़ा करके वापस ऊपर आया है डॉलर इंडेक्स। सोना और चांदी अपनी ऊंचाई पर कायम है, तीन हफ्ते की ऊंचाई पर सोना है, करीब करीब डेढ़ महीने की ऊंचाई पर चांदी है। कच्चा तेल भी तीन हफ्ते की ऊंचाई पर है, 94 डॉलर के ऊपर ही आपको ट्रेड कर रहा है। गोल्डमैन सैक्स ने ओपेक के कट के बाद अपना प्राइस अनुमान बनाया है, साल के अंत तक वो कह रहे हैं कि 104 डॉलर तक जा सकता है। यही 9900 डॉलर्स की जो उनकी उम्मीद थी उसके थोड़ा ऊपर ही वो प्राइस देख रहे हैं यहाँ से जाते हुए। इसके साथ ही बेस मेटल्स ने अपनी तेजी कल की गवाही है, हालांकि जिंक पर रखिएगा नजर, वहां पर अब एक्शन अभी भी बन रहा है और एग्री कमोडिटीज भी सुस्त हैं। तो ओवरऑल आज का सितंबर JobsData काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, उस पर बाजार की नजर है और धीरे धीरे बॉन्ड यील्ड और डॉलर इंडेक्स दोनों ऊपर आए हैं, इस पर भी रखिएगा नजर।
ओके, चलिए दीपांशु शुक्रिया वो पूरी डिटेल्स रखने।